Hello friends, आज का टॉपिक है division of the decimal number. आज हम लोग सीखेंगे division of the decimal number. ये टॉपिक थोड़ी लंबी है, इसे इसलिए, इसलिए इसको हम लोग थोड़ा डिफरेंट पार्ट्स में सीखेंगे। तो division of a decimal number में क्या-क्या टॉपिक्स हमारी आती है। Division of a decimal number by a whole number, okay. Second, division of whole number by a decimal number. Next, division of the decimal number by a decimal number, okay. और, uh, last one, division of a decimal number by 10, 100 and 1000, okay. तो आज हम लोग सीखेंगे, uh, इस video में हम लोग सीखेंगे division of a decimal number by a whole number. चलिए तो हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, इसे हम लोग करेंगे लॉन्ग डिवीज़न मेथड से। जैसे हम लोगों ने होल नंबर की डिवीज़न किया है उसी तरह से इसे भी स्टार्ट किया जाता है। तो डिवीज़न में सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना पड़ता है which number is divisor and which number is dividend, okay. तो हमारा यहाँ पर डिवाइज़र क्या है, this is the divisor and this is the dividend, okay. तो इसे हम लोग अरेंज कर लेते हैं लॉन्ग डिवीज़न मेथड के लिए, ओके। तो इसे हम लोगों ने अरेंज कर लिया है। अब इसे हम लोग डिवाइड करेंगे। तो देखिए इसमें दो पार्ट है, एक डेसिमल के this side part, एक डेसिमल के left hand side part, okay. तो हम लोग पहले क्या करते हैं, पहले डेसिमल के इस पार्ट्स को हम लोग को पहले देखना पड़ेगा जो कि होल नंबर है। तो होल नंबर का डिवीज़न हम लोग उसी तरह करेंगे जैसे हम लोग करते हैं। तो 8 की टेबल हमें 18 के लिए प-, देखना है, तो कितने टाइम में जाएगा, एट टू is sixteen, okay. अब देखिए ये जो डेसिमल पार्ट्स, अब हम लोग कहाँ मूव कर रहे हैं, डेसिमल पार्ट्स। तो जब हम लोग डेसिमल पार्ट्स की तरफ मूव कर रहे हैं तो हमें कुछ नहीं, जस्ट एज it is इस डेसिमल को यहाँ पर हमें यहाँ पर पुट कर लेना होगा। और जैसे हम लोग इसे नीचे ब्रिंग डाउन करते हैं नेक्स्ट डिजिट को, उसी तरह इसे नीचे ब्रिंग डाउन कर लेंगे, ओके। हमें कुछ नहीं, बस डेसिमल पार्ट्स में जब हम लोग मूव कर रहे हैं तो इस डेसिमल को उठा के हम लोग क्वोशेंट में यहाँ पे लगा लेंगे और जैसे नेक्स्ट डिजिट को हम लोग ब्रिंग डाउन करते, ब्रिंग डाउन करते हैं उसे हम लोग कर लेंगे, ओके। अब 8 की टेबल 22 के लिए रिसाइड करेंगे, ओके। तो एट वन जा एट, एट टू इज़ सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ओके। तो 24 ज़्यादा है तो हम लोग 2 टाइम्स में 16, ओके। हाँ, ट्वेल्व माइनस सिक्स सिक्स ना। अब फिर 8 का टेबल 64 के लिए, ओके, तो यहाँ हमारा क्वोशेंट क्या हो गया, 2.28। चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक अनदर एग्जांपल लिया है। यहाँ पर तो हम लोगों ने स्टार्टिंग किया डेसिमल का डिवीज़न किस तरह करते हैं, और इसमें हम लोग कुछ और प्रोसेस देखेंगे, ट्रिक्स देखेंगे जिस तरह से डेसिमल के डिवीज़न को कैसे प्रोसीड किया जाता है। ओके, तो सेम लॉन्ग डिवीज़न मेथड के लिए से हम लोग अरेंज कर लेंगे। ओके, अब फाइव के टेबल फोर के लिए तो फाइव एक्सीड कर रहा है, फाइव बड़ा है फोर से, तो ज़ीरो टाइम। ओके, तो ज़ीरो टाइम में फोर और इसे ब्रिंग डाउन करना है। अब देखिए डेसिमल पार्ट्स आ गया, तो डेसिमल पार्ट्स आ गया तो हमें यहाँ पर डेसिमल यूज़ कर लेना होगा। ओके, तो डेसिमल जिस तरह से हम लोगों ने फर्स्ट एग्जांपल में देखा, डेसिमल पार्ट आने से हम लोग पहले decimal as it is quotient में लिख लेते हैं, तो यहाँ पर भी हम लोगों ने क्वोशेंट में डेसिमल लिख लिया है। अब टू को नीचे ब्रिंग डाउन करेंगे। ओके, नाउ फाइव का टेबल फोर्टी टू के लिए तो फाइव फाइव एट जा फोर्टी। ओके, टू नेक्स्ट यहाँ पे थ्री ब्रिंग डाउन होगा। ओके, तो फाइव के टेबल ट्वेंटी थ्री के लिए तो फाइव फोर जा twenty. Okay, now three is the remainder. अब देखिए जैसे होल नंबर में हम लोग होल नंबर के डिवीज़न किए थे, तो जब हम लोग पहले जो डिवीज़न सीखे उसमें देखे हैं कि दिस इज़ द, अब हमारा ये डिवीज़न यहाँ पर एंड हो जाता है और थ्री इज़ द रिमाइंडर। पर हम लोग जब डेसिमल के डिवीज़न करते हैं तो हमें यहाँ पर ये थ्री यहाँ पर रिमाइंडर एंड नहीं होगा, हमें इसे आ, ये लास्ट नो रिमाइंडर तक डिवाइड करना पड़ेगा। तो इसे नो रिमाइंडर तक डिवाइड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ओके जा तो हम लोग एक चीज़ देखते हैं इसमें क्या, जब भी डेसिमल के राइट हैंड साइड में हम लोग यहाँ पर जीरो ऐड करते हैं तो इससे इसकी वैल्यूज़ में यहाँ पर हम लोग जीरो ऐड करते हैं तो इससे इसकी वैल्यूज़ में कोई अंतर नहीं आता है। ओके, तो तो हम लोग जब भी डेसिमल के डिवीज़न करेंगे तो यहाँ पर हम लोग जीरो, अब यहाँ पर जीरो ऐड किए तो इसके वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं है। अब ये जीरो को हम लोग यहाँ पर ब्रिंग डाउन कर सकते हैं। ओके, नाउ फाइव से अब हम इसे डिवाइड कर सकते हैं, फाइव सिक्स थर्टी। ओके, जब भी हम लोग डेसिमल के डिवीज़न करते हैं तो उसे हम लोग लास्ट जब तक रिमाइंडर जीरो ना हो जाए तब तक हम लोग इसे डिवीज़न करते हैं। और इसके लिए हम लोग को यहाँ पे जीरो लगाना, तो डेसिमल के बाद राइट हैंड साइड में हम लोग जीरो लगाते हैं। तो इसके वैल्यू हम लोगों ने लास्ट लास्ट वीडियोस में भी देखा है, राइट हैंड साइड में जीरो लगाने से उसकी वैल्यूज़ में कोई चेंजेस नहीं आती है। तो इसे हम लोग जीरोज़ लगा करके लास्ट इसके रिमाइंडर जब तक जीरो ना हो तब तक हम लोग डिवीज़न करते हैं। लेकिन सम केसेस में आ, ऐसा भी होता है कि कोई जो रिमाइंडर है बार बार रिपीटेशन वैल्यू में आता है, लेकिन वो अभी आपके सिलेबस में नहीं है, इसके इसलिए इसे हम लोग फर्दर डिस्कस करेंगे। ओके, अब चलिए नेक्स्ट और एक एग्जांपल देखेंगे जिससे आपका डेसिमल का डिवीज़न अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। इसमें हम लोग का जो डिविडेंड है वो डायरेक्टली डेसिमल पॉइंट से ही हमारा स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि आप लोगों ने यहाँ देख रहे हो एग्जाम्पल में, यहाँ पर मैंने जो भी डिविडेंड लिया है, जो भी डिवीजन, वो डायरेक्टली डेसिमल पार्ट से ही स्टार्ट हो रहा है। ओके, तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। पहले इसे अरेंज कर लेते हैं हम लोग। जैसा कि इसमें देख रहे हैं कि आप इस एग्जाम्पल में यहाँ पर कोई होल नंबर नहीं है, इसे डायरेक्टली डेसिमल नंबर से स्टार्ट कर रहे थे। तो इसमें फर्स्ट डिजिट क्या है, जीरो है और देन डेसिमल है। तो जानते हैं जीरो की हम लोग मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन जो भी करवाएंगे तो जीरो होगा। तो इसे हम लोग first as it is zero लिख लेंगे। नेक्स्ट अब हमें कौन से डिजिट मिल रहा है, डेसिमल के just right hand side first digit मिल रहा है। तो हम लोगों के इस ये, ये इस डिजिट को यूज़ करने के लिए फर्स्ट हम लोग को यहाँ पर डेसिमल लगाना पड़ेगा। Next we can divide the six. Okay, तो वन टाइम में फाइव वन ज़ा फाइव, ओके नाइनटीन। नाउ नाइनटीन को डिवाइड करेंगे तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, then four five bring down हो गया यहाँ पे। ओके, now फाइव नाइन ज़ा forty five, the remainder will be zero. Okay, and quotient is zero point one three nine. Okay, I think आप लोग के लिए ये division of the decimal number by a whole number clear हो गई होगी। और बुक्स में बहुत सारे एग्जाम्पल आपके बुक्स में भी है, और प्रैक्टिस कीजिए उसे और सम्स को सॉल्व कीजिए, आपके कॉन्सेप्ट और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगी। Okay, bye bye.